आज हम सिखेंगे अद्रक लेसून का पेस्ट कैसे करते हैं अद्रक को छीले और उसे अच्छी तरह से धोले ये पेस्ट आप 15 दिन स्टोर कर सकते हैं फिर अद्रक के छोटे छोटे दुकडे करें मैंने एक बोल छीला हुआ लेसून लिया है एक बोल से थोड़ा कम अद्रक है चार से पांच हरी मिर्चिया नमक एक टी स्पून और तेल पहले हम लेसून को पीस लेंगे हमें इसमें पानी बिल्कुल नहीं डालना है क्योंकि जब हम पानी डालते हैं तो हमें ये पेस्ट तुरंद इस्तेमाल करनी होती है आपको स्टोर करना हो तो इसमें पानी बिल्कुल ना डाले पर इसमें हम अद्रक हरी मेर्ची नमक एक टीस्पून और एक टीस्पून तेल फिर हम इस सारी सामगरी को अच्छे से पीस लेंगे पर हमें इसका बारी क्या एक्तम पतला पेस्ट नहीं करना है बस जाडा पेस्ट बनाना है जाडा पीसने के बाद आप इस पेस्ट को एक कंटेनर या कोई भी डिबे में निकाल सकते हैं और इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं ये कम से कम 15 दिन अच्छे से रहेगा पर याद रहे इसमें पानी बिलकुल ना डाले आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक शेर और सब्सक्राइब करें